नमस्कार, D Focus चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राम नारायण शर्मा। Bokaro जिले की जब भी बात होती है तो यहाँ की पढ़ाई को लेकर पूरे देश में इसकी चर्चा होती है, लेकिन आज मैं Bokaro जिले के एक ऐसी चीज़ की चर्चा करने जा रहा हूं जिससे जानकर आप आश्चर्यचकित भी रह जाएंगे और उत्सुक भी होंगे। Bokaro को लेकर अक्सर आप कई चीज़ों के बारे में जानकारी लेते हैं, लेकिन मैं आज बताने जा रहा हूं एक ऐसी खेती की जिसको छत पर की जा सकती है और यह तकनीकी हमारे Bokaro के सबसे महत्वपूर्ण जगह चास में है। इस खेती को लेकर इस घर के मालिक ने कैसे इसे अपनाया और कैसे इनको इसकी प्रेरणा मिली, इससे जानने के लिए सीधे मैं उनसे ही जुड़ता हूं और उनसे जानकारी प्राप्त करता हूं। सबसे पहले तो D Focus चैनल में आपका स्वागत है।
वेलकम.
सबसे पहले आप अपना परिचय बताएं, क्या नाम आपका?
मेरा नाम संजय कुमार है।
जी
चास ब्लॉक में ये आप चास का श्री कृष्णापुरी कॉलोनी में चार नंबर गली में आपको ये लगा हुआ है ये प्लांट।
जी जी
इसका जो है इसको बोलते हैं हाइड्रोपोनिक, यानी पानी के द्वारा। ये सॉइललेस, हाइड्रोपोनिक का मतलब होता है सॉइललेस, यानी बिना मिट्टी का बागवानी करना। इसका सबसे बड़ा खासियत यह है कि आपको कम से कम जगह में अधिक से अधिक पौधा का आप प्रयोग कर सकते हैं। जैसे कि आप ये सेटअप जो देख रहे हैं, ये दो सौ बहत्तर, two hundred seventy two plants लगे का सेटअप है, जिसमें आप देखेंगे कि सत्तर स्क्वायर फीट में, साढ़े तीन बाई बीस फीट का है, ये सत्तर स्क्वायर फीट में इतना पौधा लगाया गया है। अगर आप ज़मीन में इसको अगर किसी पौधा को लगाते हैं तो सत्तर स्क्वायर फीट में आप सत्तर, साठ या पचास लगा सकते हैं, लेकिन इसमें आप ऊंचाई जितना भी ले जाइएगा, ये साढ़े छः फीट का हाइट है, तो आपका पौधा का संख्या बढ़ता चला जाएगा।
जी। जब भी खेती की बात होती है तो हम लोग को अक्सर याद आते हैं बड़े-बड़े खेत, जहां बहुत सारे लोग लगे रहते हैं, किसान बहुत सारा मेहनत करते हैं और मिट्टी की बात होती है, कीचड़ में नजर आते हैं। तो यह तकनीकी जो आपका है, इस तकनीकी के बारे में आपको जानकारी कहाँ से मिली?
ये मैं मोबाइल में जब लॉकडाउन चल रहा था तो मोबाइल में बहुत सारा नोटिफिकेशन आया था, तो उसमें मैं मेरे को ये जानकारी उसके थ्रू मिला यूट्यूब में, जो मैंने देखा कि कुछ लोग इसको कर रहे हैं और काफ़ी बेहतर तरीके से कर रहे हैं।
जी अच्छा
ये इजराइल का टेक्निक है जो भारत में धीरे धीरे पॉपुलर हो रहा है।
जी
इसका सबसे बड़ा खासियत है कि आप कहीं भी लगा सकते हैं, ज़मीन पर भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, और खास करके छत पर जहां आपको सीपेज का संभावना रहता है, मिट्टी का गमला में मिट्टी में प्रयोग करने से, वहाँ ये आपको छत पर उस सबसे छुटकारा मिल जाएगा आपको।
जी जी। एक चीज़ आप आपसे जानकारी लेना चाहेंगे, ये जो आपने ये इस तरह का कप रखा है, इसका क्या काम है इसका?
इसको बोलते हैं नेट कप, नेट पॉट।
हाँ जी
ये जो है ये सपोर्ट के लिए, पौधा का सपोर्ट के लिए है।
जी
आप जैसे कि एक, एक पौधा को मैं उठाकर आपको दिखाता हूँ, जैसे ये टमाटर का पौधा है, इसमें क्ले बॉल मैंने डाला हुआ है।
जी जी जी
ये देखिए, आप इसमें देखिएगा जड़ है, इसमें कहीं भी मिट्टी नहीं है, केवल पानी है, और इसमें पानी के साथ फर्टिलाइजर जो इसका न्यूट्रिशन आता है वो मिलाया गया है, जो बहुत लिमिट मात्रा में देना होता है, बहुत ज़्यादा इसका प्रयोग नहीं होता है।
हाँ ये जी
इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है कि आपको मतलब मिट्टी से आपको इसमें यूज़ ही नहीं है।
जी
ये पानी है और अब जैसे इसका सिस्टम ये होता है कि एक ही पानी को रोटेशन दिन भर करना होता है, लेकिन हम लोग के पास समय का अभाव है, क्योंकि मैं भी जॉब करता हूँ तो बच्चे लोग हैं तो वो कभी कभार इसमें मोटर पाँच मिनट के लिए चलाते हैं सुबह में और शाम में, इससे ज़्यादा ये नहीं चलता है।
जी।
अगर ये रनिंग किया जाए दिनों भर तो इसका और ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा परिणाम।
इसको लगाने में, इस प्लांट को लगाने में लगभग कितना खर्चा आता है?
इस प्लांट में तकरीबन अगर देखिएगा तो थर्टी थाउज़ेंड प्लस के आसपास आ, आ जाता है इसमें खर्च, इतना बड़ा सेटअप लगाने पे।
अच्छा
आप घर में अगर चाहें तो छोटा भी लगाएँ, जैसे ये बीस फीट लगा हुआ है आप दस फीट का लगा सकते हैं, ये बीस पाइप लगा हुआ आप दस पाइप का लगा सकते हैं, ये आपके ऊपर है, छोटा सेटअप भी है। दूसरा इसमें कॉस्टिंग आता है स्टैंड को लेकर के, तो आप स्टैंड की जगह बांस का प्रयोग कर लीजिए, उसमें आपको काफ़ी कॉस्ट कम हो जाएगा।
जी। हाँ, कॉस्ट कॉस्ट कम हो जाएगा। जी।
जैसे ये चार इंची का पाइप है, आप तीन इंची का ही प्रयोग कर सकते हैं, तो उसमें भी आपका कॉस्टिंग बचेगा।
जी जी।
ये चूँकि खुद से बनाया हुआ सेटअप है तो उसमें आपको मिस्त्री चार्ज जो है वो भी बच रहा है, नहीं तो आपको इसमें जितना ज़्यादा अच्छा तरीके से बनाएंगे तो उसमें थोड़ा कॉस्टिंग आएगा।
जी। जी।
यानी कहने का मतलब अगर आप चाहते हैं लो बजट में करना तो आप बांस का स्टैंड बनाइए, बांस सस्ता में हो जाएगा और आसानी से ये बन जाएगा।
जी। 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 आपका मेहनत रंग ला रहा है। यहाँ देखिए करेला आपका साफ साफ नजर आ रहा है।
ये जो देखते हैं जैसे इसको, हाँ बहुत ज़्यादा खुशी है, क्योंकि ये पानी में हम लोगों ने जो टीवी देखा टीवी में, और वो आज हम प्रैक्टिकल करके देख रहे हैं, तो इससे ज़्यादा खुशी देखने जब फलता है तो इससे ज़्यादा क्या कहने लायक नहीं है।
जी, कितनी खुशी है आपको? जी। जी।
सबसे बड़ा चीज़ क्या है कि इस जो ये जो करेला देख रहे हैं इसका नाम है उछवा, जो लोकल करेला जो आज महंगा बिकता है बाजार में, छोटा छोटा करेला महंगा बिकता है। और इसका मेजर अगर फ़ायदा देखिएगा मिला जुला कर सबसे ज़्यादा फ़ायदा है तो ये पेस्टिसाइड नहीं डाला हुआ है, यानी कि कीटनाशक दवा का जो किसान प्रयोग कर रहे हैं और दवा ला करके बेच दे रहे हैं, हम लोग पैसा दे करके सब्जी भी खरीद रहे हैं तो साथ साथ बीमारी भी ले रहे हैं, क्योंकि सब्जी जो खरीद रहे हैं और बारिश में खास करके तो ज़्यादा प्रयोग होता है।
दवा प्रयोग नहीं किया है। जी जी।
कम सब्जी में आपको देखिए कम जगह में ज़्यादा उपज लेना हो तो ये बहुत अच्छा टेक्निक है।
जी।
करेला आप देखिएगा वजन आप देखिएगा इसको देखिएगा काफ़ी वजनदार करेला है, क्योंकि ये छोटा करेला है तब अब बड़ा भी लगा हुआ है जो अभी टाइम है उसमें लगाने में।
जी जी।
और अभी के समय में करेला इस ये जो ग्रीन हाउस का सेटअप में आसानी से उगाया जा सकता है। जैसे जैसे ठंड बढ़ेगा तो ये गर्मी का फसल है, ठंड में नॉर्मल तरीके से नहीं होगा, ये ग्रीन हाउस में आसानी से आ जाए, आसानी से हो जाएगा।
जी। जी जी। आसानी से आप उपजा अच्छा, एक एक और जानकारी आपसे लेनी थी।
आप हम्म,
हमारे यहाँ सरकार के कृषि विभाग है, क्या उनके यहाँ इस तरह की कोई जानकारी उपलब्ध है?
अभी तक हाँ सरकार के पास है इसका जानकारी, अगर कोई लेना चाहे तो उनसे संपर्क करेंगे तो उनको जानकारी इसमें मिल जाएगा।
जी। जी।
हाइड्रोपोनिक सरकार भी बहुत इस पर बढ़ावा देने की कोशिश कर रही है।
ध्यान दे रही है।
लेकिन आप हाँ Jharkhand में है, क्योंकि मैं भी गया था एग्रीकल्चर में तो वहाँ भी लोग जानते हैं इसको कि हाइड्रोपोनिक, क्योंकि उन्हीं लोग के थ्रू ज़्यादातर किसानों तक पहुँचाने की कोशिश भी कर रहे होंगे लोग, जो भी अभी तक मेरे नॉलेज में नहीं है, लेकिन हो रहा होगा ज़रूर।
Jharkhand में इस विधि का है जानकारी? जी। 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 जी।
तो इसमें सिर्फ सब्जी की ही खेती लगा सकते हैं कि फूलों की भी इसमें?
सब कुछ, फूल भी आराम से, फूल भी अच्छा होगा।
जी।
इसमें सबसे बड़ा चीज़ है, इसमें दो चीज़ आपको ध्यान देना होगा, टीडीएस और पीएच। पीएच जो होता है, पानी का जो पीएच है वो six point five point five से लेकर सिक्स पॉइंट फाइव के बीच में ही रहना चाहिए, वो मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। टीडीएस जो होता है उसका खाद का कैपेसिटी बताता है कि आपका कितना पानी में खाद है और कितना ज़रूरत है, तो उस उसको मेंटेन करेंगे तो कोई दिक्कत इसमें नहीं आएगा आपको आने वाला समय में।
मेरे साथ एक किसान परिवार से अरविंद महाथा जी हैं, ये बड़े किसान हैं, इनसे जानते हैं कि इस खेती को लेकर ये कितना प्रेरित है। अरविंद जी कितना प्रेरित है इस तरह की खेती को देखकर?
नहीं नहीं बहुत ही अच्छा चीज़ का है कि नया टेक्नोलॉजी का पता चला इसमें और इसमें बहुत अच्छा लगता है कि चलो भाई कि एक छत के ऊपर में भी आदमी उगाया जा सकता है।
जी। जी।
आदमी ऐसे नहीं कि किसान गाँव में भी किसान अगर किसान सब्जी अगर कुछ भी उपजाए तो शहर में भी हो सकता है। उसको ये भैया ने प्रेरित करके दिखा दिया कि कोई भी असंभव नहीं है।
जी। काम कर सकते हैं।
हाँ काम कर सकते हैं बिना मिट्टी का भी।
जी।
आदमी को अगर जिसका छत है या जमीनों का आँगन भी है कहीं भी उपजा सकते हैं आराम से खेती और ज़्यादा ज़्यादा फसल उपजा सकते हैं।
कम जमीन में आप आसानी से छत के ऊपर खेती।
अभी के दिन में देखिए कि पालक जैसा है ये पालक तो कहीं अभी मार्केट में नहीं अवेलेबल होगा मगर ये मगर अभी देखिए ये पालक का पूरा इसका ग्रोथ देखिए कि इतना साफ सुथरा कोई कीटाणु कोई कुछ नहीं।
देखिए आप बाजार में जो पालक है।
अच्छा, आप किसान हैं, इसको आप अपने घर में अपने खेत में उपयोग करेंगे?
हाँ हाँ एकदम इससे प्रेरित होकर अब तो करना ही है। हाँ एकदम प्रैक्टिकल हुआ अब तो थ्योरी में तो <laughs> हम लोग तो कर ही लिए एकदम एकदम।
करना है ना, कोशिश करेंगे। तो आपने देखा कि कैसे Bokaro जिले में इजराइल की तकनीकी से खेती की शुरुआत हुई है और यह चास उपनगर जिसको कहते हैं, Bokaro के सबसे बड़ा व्यवसायिक केंद्र है। वहाँ छत के ऊपर एक हमारे यहाँ के जो निवासी है उन्होंने शुरू किया है और Bokaro के लिए यह एक प्रेरणा स्रोत है कि आप कैसे कम, अगर आपके पास ज़मीन नहीं है तो बिना ज़मीन बिना मिट्टी के भी खेती कर सकते हैं, फसल उगा सकते हैं, सब्जी उगा सकते हैं, फूल फल किसी भी तरह की चीज़ों को उगा सकते हैं। और किसान का जो काम है उसको आप अपना कर अपने पूर्वज का, अपने पूर्वज की दी हुई इस बड़ी उपलब्धि को आप अपना सकते हैं। कैमरामैन देवेंद्र कुमार के साथ मैं राम नारायण शर्मा, चास।